जै मातादी सक्ति की साधना का महापर्व आरंब हो चुका है और सक्ति की क्रिपा के बेगार जीवन में कुछ भी संभब नहीं है मादुर्गा ही सक्ति की देवी है और वो निर्वलों को सक्ति देती है निर्धन को धन देती है जो भी उनकी सरन में आ गया उनकी वो रक्षा करती है जीवन से जुड़ी हर प्रकार की बिपत्तियों को पल भर में दूर कर जीवन में सुख, सांती, आरोग अच्छा स्वास्त देती है देवी दुरगा की नवरात्री में साधना करते समय कुछ नियमों का पालन जरूर करना चाहिए आईए जानते हैं कुछ खास नियम और वो कौन सी वस्तु है जो नवरात्र के दिनों में जरूर खाना चाहिए देवी की कृपा पूरे साल बरस दी है चाहे आपके जीवन में धन की मुस्किलों संतान की चाहत हो नौकरी बैपार की मुस्किलों सत्रू परेसान करे या जीवन में आप सुंदर्ता चाहते हैं वानी की सक्ती चाहते हैं जैसी भी मनोकामना है नो मनोकामनाओं को सिद्ध करने वाली देवी नो मनोकामनाओं को पुरा करने वाली देवी मा आपकी मनोकामनाओं को पुर्ण करेंगी तो नवरात्री में जो मा दुर्गा हैं उन पुषप नहीं है तो आप बादाम रख सकते हैं मिसरी के दाने रख सकते अगर यहां भी आपके पास माला नहीं है तो ऐसी इस Champions में आप जैसा कि हमने बता Wechesब कर सकते हैं वैसे मालक्षमी को बिल 네 कर सकते हैं सबसे ज्यादा प्रसन नोड़ीन बिल्पत्र से ही होती है करें तो जैसे कि आप आज 108 बार किया कल 206 बार ऐसा मत कीजिए रोज एक ही गती से कीजिए आज माता मान लेते हैं मां जैसे आज के दिन आपने मासेल पुत्री की अराधना की तो कल आप करेंगे ब्रह्मचारनी की तो मंत्र की संख्या वही रखिए इससे क्या होगा ना आप ज्यादा फल प्राप्त कर पाएंगे और जब भी आप मंद्र जब करें पूजा पाठ करें तो इधर मंद्र भटकाएं सांत रहिए हमेशा ही उन या कंबल के आसन पर ही बैठिए तो आप ज्यादा अच्छे से साधना कर पाएंगे और भूल कर भी नवरात में काला रंग ब्लू कलर डार्क बैगनी डार्क कोको कुला कलर इस सभी कलर का प्रियोग बिल्कुल भी ना करें वह अस्तर का खास कर मा दुर्गा को तमाम बस्तुएं अर्पित होती हैं तो पहले से ही एकत्रित करके रख लें ताकि आपको बाद में और सभी धाना हो नवरात्र में ब्लू से भी किसी भी तरह का गलत विचार मतला ये और भगवान के माता रानी के जिस भी स्वरूप की आप साधना अरधना कर रहे हैं उनके स्वरूप का मनी मन हर्समें ध्यान कीजिए तो सक्ती की साधना का सुप्पल प्राफ्ट करने के लिए ब्रत रखा जाता है आप रखे या ना रखे कम से कम लहसन प्याज मांस मदिरा इन चीजों का सेवन भूल कर भी ना करें वरना आपको ब्रत का पूरा फल नहीं मिलेगा तो नौरात्र में वह कौन सी वस्तू है जिसे आपको जरूर खाना चाहिए ताकि मातारानी की किरपाबरस्ती रहे मातारानी के नौ स्वरूपों की पूजा नौ दिनों में की जाएगी तो मा के हर स्वरूप का अलग मंतर है अलग भोग है और अलग तरीके के वो बर्दान देती है इसलिए आप पहले दिन मा सैल पुत्री की आराधना करेंगे पूजा करेंगे तो आप मातारानी को सुद्ध घी गाय का अरपित करेंगे भोग में और ये गाय का घी आप परसात के रूप में खुद भी खाईए पूरे परिवार को दीजिए हर बैक्ति पूरे साल अच्छा स्वास्त यानि उनको बरदान मिलेगा और वो आरोग को प्राप्ति होगी और गंभीर विमारियों से भी रक् प्रसात के रूप में पूरे घर परिवार के साथ खाईए आप सभी क्या आयू बढ़ेगा और स्वास्त भी उत्तम रहेगा आरोग की प्राप्त होगा लंबी आयू प्राप्त करेंगे नवरातर के तीसरे दिन मां चंदर घंटा की पूजा होती है तो इस दिन मां को दूद या दूद से बनी चीजें और पित की जाती है दूद आप चाहें तो गाय का कच्चा दूद आप एक कटोरी में चांदी की कटोरी में कोई भी कटोरी आपके पास है तो मां को भोग लगा ये फिर प्रसात के रूप में खाईए या आप दूद से बनी भी कोई भी म मां को भोग लगा सकते हैं और परसाथ के रूप में खाईए आप दान भी कर सकते हैं थोड़ा सा मिठाई खुशी बढ़ती है जीवन में खुशियां आती हैं नौरात्र के चौथे दिन मां का जो चौथा सोरूप है कुस्मांडा सोरूप की पुजा होती है मां की उपासना क करने से कठ此 रोग जटिल से जटिल समस्या हरकस्त स्ट दूर तो मां को माल पुए का ब्होग लगाया जाता है अाल लेते हैं व्माल नहीं बनापाए किसी कारण था तो आफ्लोग लगाईए खुद भी कहाईए और सब खिलाइए बुद्धी तेज होगी आपकी वानी की सकती बढ़ेगी दिमाग एक्टिव रहेगा नवरात्र के पाँचवे दिन मा इसकंद माता की पूजा की जाती है और मा के इस स्वरिव की पूजा करने से भक्त की सभी मनोकामनाय पुर्ण होती है संतान की प्राप्ति होती है इसलिए मां को इस दिन केले का भोग लगाएं जब भी केले का भोग लगाएं जोड़े की संख्या में यानि 2, 4, 6, 8, 5 या 11, 7 मत लगाईएगा केले का भोग हमेशा जोड़ा ही लगाना चाहिए और अगर गुरु गमजोर है तो आप केला दान भ भोग लगा जाता है अगर आपके घर में चांदी का बर्तन है तो उसी में रखकर सहथ का भोग लगाएगा जीवन में मिठास घुलेगा प्रेम बढ़े अपनों के साथ 7 दिन मा काल रात्री की पुजा होती है मा काल रात्री भूत प्रेत नकात्मक सक्तियों से रक्षा करत मा को गुड़ का भोग लगाया जाता है गुड़ जब भी आप भोग लगाये तो आधा गुड़ घर में अपनों के साथ खाईये परसात की रूप में और आधा गुड़ किसी को दान कर दें आपास के मंदिर में रखाये जीवन के कस्ट मिठेंगे किसी भी तरह का नकात्मक कुर जाएं समाप्थ हो जाएगी नवरात्र के आठमे दिन मा महा गोरी को नारियल का भोग लगाया जाता है और नारियल का भोग लगाने से घर में सुख सम्रिद्धी बढ़ती है संतान से जुड़ी समस्या दूर होती है और पूरे परिवार के साथ परसात में जो भी आपक को तिल का भोग लगाया जाता है तो नौमी के दिन तिल का भोग लगाने से किसी भी तरह का जीवन में अन्होनी नहीं होती जो अकस्मी घटनाएं हैं वो नहीं घटती और जीवन एकदम से स्मूथ चलता है तो मां के नौ दिनों में नौ भोग लगाई यह परसात के जाईएगा और एक नया वस्तर जरूर पहनिएगा जरूरी नहीं कि सारे वस्तर नया हो एक नेक पहनिए और माता को आप पान का भोग लगाईए पान अरपित कीजिए और पूरे परिबार के साथ पान खाईए पूरा साल आपका बहुत जादा जीवन में खुसियां लेकर आ लिए उसमें का सिख्का डाल कर मां को भूग लगा है एक घंटा कमस का मां के सामने रहने दे बाद में सिख्का को पोच कर अपने पास सम्भाल कर रख लें जो दूद्ध है थोड़ा थोड़ा परसाथ के रूप में खालें केक बंद और बांकी का ज्यादा दूद्ध नहीं इतना ही लीजिए कि चांदी का सिक्का उसमें डूब जा छोटा बड़ा सिक्का मायने नहीं रखता नया पुराना भी मायने नहीं रखता आपके पास जो है उसी को डाले लेकिन सिक्का हो और बाकी का दूद किसी पौधे में डाल दे वैसे दूद थोड़ा ही लीजिएगा याद रखिए ज्यादा आपको बर्बाद नहीं करना तो इस तरह से आप नो दिनों में नो भोग आपको जरूर खाना है घर में पुजा पाट करें नहीं माल लेज़ें किसी कारम सब्स घर में पुजा नहीं हो पा रहा तो आप कहीं से भी परसात के वेवस्था करें और सत्रू बिलोदी सांत रहेंगे हर तंतर क्रियाओं से रक्चा होगी हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हरहर महादेव चरू लिखें धन्यवाद हम फिर मिलेंगे